हालो वेलकम फ्रेंट्स टैली प्राइम सीखने की सीरेज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो टैली प्राइम की है टैली प्राइम में नया क्या है खास क्या है क्या सीखने वाले हैं आई आपको बताता हूँ देखिए कभी कभी क्या होता है कि जो wholesale supplier हमारा होता है उससे हम ये कहते हैं कि हमें ये माल डिलेवर कर दीजिए तो वो बोलता है कि अभी हमारे पास ये stock में available नहीं है आप purchase order लिखा दीजिए तो ये purchase order कहां पर आएगा अगर आप voucher में जाते हैं तो ये आपको दिखाए नहीं पड़ता है यहां पर purchase order नहीं म inactive का option दिख रहा है यहां पर ये इसी पर double click कर दीजिए तो बस आपको यहां पर बहुत सारे vouchers और भी display होने लगेंगे और इसी में नीचे order voucher में आएगा job work in order, job work out order और यहां पर आएगा purchase order तो purchase order के लिए आप control of 9 प्रेस कर सकते हैं यहां पर double click करेंगे यह activate हो जाएगा इसे आपको activate करना होता है आप tally ERP9 में भी इसे activate कर सकते हैं ठीक है बिलकुल यही तरीका है और वहाँ पर आपको inventory info में जाकर के इसको activate करना होता है यहां आपकी बात समझ में आ गई होगी अगर वीडियो अच्छे लगे तो शेयर करें थांक्यू पूर वाचिंग